नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहे हैं RKTRADING। दोस्तों तारीख है 8 जनवरी 2021, समय नौ बज के छः मिनट पैंतीस सेकेंड हो रहे हैं और प्री ओपन का सेशन चल रहा है। निफ्टी 123 पॉइंट पॉजिटिव दिखा रहा है यहाँ पे बहुत अच्छे तरीके से, तो वेट करना पड़ेगा। अभी मैंने 15 लॉट सेल किया हुआ है करेंसी को, आप यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे हैं एक सौ चौबीस रुपये का मुझे लॉस भी हो रहा है, 120, 162, यही वेट करना पड़ेगा। और एसएल भी कटेगा, छोटा सा एक एसएल लगा यहीं के आसपास का एक एसएल लगा दिया है। वेट करूंगा उस जगह का और देखते हैं क्या इसका रिजल्ट आता है। लाइव सेशन में मुलाकात होगी अपने स्टूडेंट लोगों के साथ, फिर वहाँ पे देखते हैं। खासकर नज़र रखना है रिलायंस पर और एसआरटी पे, यानी एसआर ट्रांसफिन पर, और साथ ही उसके बाद जो है करना है एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस वगैरह पे भी नज़र रख सकते हैं। सब स्टॉक्स मैंने लगा लिए और भी कुछ स्टॉक्स जैसे भारती एयरटेल वो भी आप लगा सकते हैं। उसके बाद टाइटन, टाइटन में शायद न्यूज़ है कुछ सरकार की तरफ से केवाईसी का कुछ मामला आया हुआ है कि ज्वेलरी खरीदो तो केवाईसी लगाओ, इस टाइप का कोई बात है। ग्लेनमार्क फार्मा, सन फार्मा, ये सब जो कल मैंने अपने यूट्यूब चैनल पे दिया है, इंडसइंड बैंक, ये सब मैं लगा लेता हूँ। मैरिको है ना, और चोला फाइनेंस। चलिए वेट करेंगे और देखते हैं क्या रिजल्ट आता है। मार्केट फिलहाल जो सेटल होने की कोशिश कर रहा है एक सौ हंड्रेड के ऊपर सेटल होने की कोशिश कर रहा है, तो वेट करना पड़ेगा इसका क्या रिजल्ट आता है। तो जैसा कि देख रहे हैं दोस्तों, दो सौ पचहत्तर तीन सौ के आसपास का लॉस। समय नौ बज के दस मिनट तेईस सेकेंड अब हो चुके हैं। मार्केट एक सौ बीस पॉइंट पर सेटल हुआ है, यानी चौदह हज़ार दो सौ अंठावन पर ओपन होने की, गैप अप ओपन होने की कोशिश कर रहा है। चौदह हज़ार दो सौ अंठावन एक अच्छा ओपनिंग है, लेकिन सस्टेन कितना करता है ये इम्पोर्टेंट है। अगर सस्टेन नहीं कर पाया तो फिर वो गैप को फिल करने भी आ सकता है। चौदह हज़ार दो सौ अंठावन यहाँ पे कहीं ये ओपन होने की कोशिश कर रहा है, बिल्कुल इस जगह पे, है ना। यानी जो कल का हाई था, आप एक्चुअली 256 का कल का हाई था, उसी हाई के पास में वो, ठीक उस हाई के ऊपर में वो ओपन हो रहा है, बिल्कुल ऊपर में। तो देखते हैं, नहीं तो फिर अगर ये सस्टेन नहीं कर पाया तो इस गैप को ये कहीं ना कहीं फिल करेगा। ये सारे गैप बन गए, उसके बाद इस गैप को वो फिल करेगा, जो इंपॉर्टेंट लेवल है, फिर उस लेवल के पास आने के पास निफ्टी कोशिश करेगा। तो फिलहाल वेट करते हैं और मुझे दो सौ सैंतीस का भी यहाँ पे लॉस हो रहा है। तो रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ, फिर मिलता हूँ लाइव सेशन में। अभी है ना, रिकॉर्डिंग तब तक के लिए पॉज कर रहा हूँ।
मॉर्निंग मॉर्निंग, सबको आवाज़ जा रही मेरी? साउंड क्लियर है? स्क्रीन भी क्लियर है? ओके ओके, चलिए, समय अभी नौ बज के तेरह मिनट ही हो रहा है, बाईस सेकेंड। देखिए करेंसी शॉर्ट किया हुआ है मैंने इस लेवल पे। करेंसी में एक छोटा सा रिस्क है, आप अगर चाहें तो 73.55 के स्टॉप लॉस के साथ शॉर्ट भी कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम यहाँ पे फिलहाल तो नहीं दिख रहा है। 73 पॉइंट <clears throat> इसके शॉर्ट भी करके चल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वेट करेंगे। नमस्कार नमस्कार। एसआरटी पे नज़र रखिए, 1306 पे ये ओपन हो रहा है, कल की, कल के बिल्कुल उसके पास में ही ओपन होने की कोशिश कर रहा है। रिलायंस, एसआर ट्रांसफिन, ये सब पे नज़र रखिए। टाइटन, टाइटन पे कुछ नेगेटिव खबर है, कहता है ज्वेलरी खरीदने के लिए केवाईसी देना होगा, उसके लिए ये टाइटन गिरा था कल। पहले 2 लाख तक में केवाईसी मांग रहा था, अब उससे कम में भी मांग रहा है। रिलायंस पे नज़र रहेगा, एसआरटी पे नज़र रहेगा और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस पे। कल भारत फोर्ज भी बहुत अच्छा शानदार भागा, जो पोजिशनल कॉल था भारत फोर्ज में वो भी निकल गया, डन हो गया। भारत फोर्ज ज़बरदस्त कल दिखा रहा था। एलआईसी हाउसिंग में बिल्कुल अपने हाई के पास में ओपन हो रहा है, देखिए बिल्कुल हाई के पास में ही ओपन हुआ है। चार सौ उनचालीस पचपन पचहत्तर चार सौ चालीस दस। देखते हैं, चलिए अभी वेट करेंगे। इसका हाई है चार सौ चौवालीस पंचानवे का स्टॉप लॉस लगा के मैंने सेल कर दिया। देखिए एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस को मैंने सेल कर दिया है बिल्कुल पहली ही कैंडल के हाई प्राइस का स्टॉप लॉस लगा के। कितने का स्टॉप लॉस है? मात्र एक रुपए का स्टॉप लॉस है हमारा, वन पॉइंट का स्टॉप लॉस है।
देखते हैं ये वन पॉइंट का स्टॉप लॉस कटेगा या नहीं कटेगा। कट गया, देखिए वन पॉइंट का स्टॉप लॉस कट गया, ओनली वन पॉइंट का स्टॉप लॉस था, वन या डेढ़ पॉइंट का, दो सौ नब्बे का इसमें हमारा लॉस बुक हुआ है। लेकिन ये नीचे आना चाहिए। यूएसडी एक मिनट, तेरह सौ सात के स्टॉप लॉस के साथ इसका हाई कितना है, तेरह सौ छियासी है। एसआरटी को, हो, एसआरटी को भी सेल किया जा सकता है, एसआरटी को सेल किया है। यूएसडी का टारगेट 73.42 के आसपास का होगा। देखिए एसआरटी को सेल किया है लेकिन ऑर्डर नहीं लगा है, क्यों? सेल तो लग गया होगा, रिफ्रेश करता हूँ पहले, है ना। <clears throat> ऑर्डर लग गया लेकिन वो शो नहीं कर रहा है, रिफ्रेश करता हूँ। एस आर टी आ रहा है, स्क्रीन आ जाए सामने में तभी तो। S R T, S R T, S R T, S R T कहाँ गया? हाँ दिखा रहा है, अभी दिखाया। देखिए बिल्कुल मैंने हाई का स्टॉप लॉस लगा के ही शॉर्ट किया, हाई नहीं, हाई से जस्ट नीचे ही है। <clears throat> वाह, ये तो बारह सौ इक्यासी का लो भी मार दिया, गजब। और वहां से रिजेक्शन भी मिल गया इसको, ये जबरदस्त किया इसने, ये तो जबरदस्त किया इसने। क्वांटिटी कुछ इंक्रीज करता हूँ, देखता हूँ। मैंने क्वांटिटी कुछ इंक्रीज कर लिया ऊपर के लेवल पे। अच्छा स्टॉप लॉस शायद कटा है क्या? ओहो हो, स्टॉप लॉस लगता है उस समय जो रिफ्रेश कर रहा था उसी टाइम कटा है, लेकिन ये सेल जाएगा, ठीक है, सेल जाएगा।
तेरह सौ के नीचे कमजोर हो जाएगा, इसके नीचे सेल करना है। तेरह सौ के नीचे सेल है और बारह सौ तिरानवे पहला टारगेट होगा, उसके बाद बारह सौ छियासी भी आता है। हालांकि बारह सौ अस्सी से ही बाउंस किया है इसने। देखिए जो मेरा लॉस या प्रॉफिट है वो आपको मैं दिखा दूं। मेरा तीन ट्रेड है, तीन ट्रेड में करेंसी एक ट्रेड है और L I C housing finance को शॉर्ट किया, उसमें हमारा स्टॉप लॉस करता है, थाउजेंड का लॉस है। U S D N R में एक सौ चौबीस का ही मात्र लॉस है। एल आई सी में दो सौ नब्बे का लॉस बुक किया और एस आर ट्रांसफिन में सात सौ का लॉस चल रहा है। अभी सोलह सौ हो गया है, लेकिन ये आएगा नीचे, नीचे ही आना चाहिए। वेट करेंगे इसमें, बस यही तीन ट्रेड लूँगा, ज़्यादा नहीं। वेट करेंगे, छोटा सा इसमें नीचे आएगा इसलिए दोबारा भी सेल कर दिया तो कोई दिक्कत नहीं है। बस यही यही दूसरा कोई भी नहीं। देखिएगा ये मेरे ख्याल से आपको एक अच्छा टारगेट दे के जाएगा एसआरटी। आ रहा है, देखिए लॉस कवर हो गया, लॉस कवर हो गया, प्रॉफिट में आ गया एसआरटी में, देखा आपने, है ना। टारगेट बारह सौ अस्सी तक भी आ सकता है दोबारा। देखिए लॉस कवर होके प्रॉफिट में आ गया, अब टोटल पाँच सौ पचासी का ही लॉस बचा, चार सौ का। एसआरटी देगा, एसआरटी टारगेट दे देगा, कोई दिक्कत नहीं है। बिलीव था इसलिए दोबारा भी हमने शॉर्ट कर दिया इसमें। टारगेट बारह सौ अस्सी तक भी एसआरटी में मिल सकते हैं। फर्स्ट टारगेट भी डन हो गया इसमें एसआरटी में, है ना। आएगा और नीचे आएगा। मॉर्निंग मॉर्निंग <coughs> बारह अस्सी, बारह सत्तर, देखिए तीन सौ छियासी का प्रॉफिट हो गया एसआरटी में। बारह सत्तर, जो लॉस प्रॉफिट है वो सब आपके सामने है, सामने में है। तीन ट्रेड लिए। एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस भी नीचे ही आएगा, देखिए नीचे ही आ रहा है, लेकिन वो मेरा एसएल काटने के बाद 105 का एसआरटी में प्रॉफिट चल रहा है और एक सौ बासठ का लॉस करेंसी में। दो ट्रेड जिंदा है, एसआरटी और करेंसी, बस <clears throat> वेट करेंगे इसमें। देखिए ज़बरदस्त आ रहा है, 500 हो गया है, 600 हो गया, देखा 700 हो गया। ऑल पोजीशन देखिए अब 78 का प्रॉफिट में आ गया हूँ मैं, है ना। एक बार एसएल कटा, लेकिन बिलीव है कि उसको नीचे ही आना चाहिए, तो मैंने दोबारा से भी शॉर्ट कर लिया। <clears throat> वेट करेंगे। <clears throat> सतासी, इसने सतासी तक का लो लगाया। रैमको को, हाँ सर, सेल रैमको को नज़र रखना है। रैमको पे भी मूवमेंट बन रहा है, है ना, लेकिन रैमको पे नज़र रखेंगे। और रैमको मुझे लग रहा है कि बाय साइड का एक मूवमेंट बन, बना के दे सकता है रैमको। अगर 844 के ऊपर रैमको निकलता है तो दे सकता है। वेट करेंगे। ऑल पोजीशन यही है हमारे सामने, 1300 का लॉस है, कोई दिक्कत नहीं है। कल तो गजब करेंसी ने लास्ट में ज़बरदस्त मूवमेंट दिया और 5000 समथिंग का प्रॉफिट लॉक हुआ। कल देखा करेंसी ने क्या ज़बरदस्त दिया। मॉर्निंग कुमार साहब, ऐसा ट्रांसफिन घूम गया अचानक से, कोई बात नहीं। <clears throat> इंडसइंड शॉर्ट कर सकते हैं, ओके चेक करता हूँ। देखिए स्टॉप लॉस कट गया भाई, हमारा जो लॉस हुआ है वो उनचालीस, उनतीस सौ छत्तीस रुपए का लॉस हुआ। एसआरटी नीचे आने के बाद वापस से घूम गया। जो सेकेंड टारगेट था एक रुपये बच गया हमारा सेकेंड टारगेट से, एक रुपये। इंडसइंड नौ सौ संतावन, वेट कर लेते हैं। इसको एसआरटी को दोबारा शॉर्ट कर दिया, आ, इसको मैं दोबारा से फिर से एक शॉर्ट करूंगा। ये आएगा नीचे, ये जितना तंग कर ले एसआरटी, लेकिन वो आएगा दोबारा से नीचे ही। मॉर्निंग मॉर्निंग अभी जो लॉस या प्रॉफिट की बात करें तो हमारा 2000 के आसपास का है, कोई खास नहीं है, उतना तो रिस्क ले सकते हैं। 2000 का लॉस है, देखते हैं ये कन्वर्ट होता है कि नहीं प्रॉफिट में। तो दो ही ट्रेड है हमारे पास, कौन सा करेंसी भी है एक सौ निन्यानवे का लॉस में और करन बारह सौ का लॉस, सात सौ का लॉस बचा है, छः सौ का लॉस बचा है अब इसमें एसआरटी में। ये नीचे ही आया और ये अगर नीचे सही से आ गया ना तो मेरे ख्याल से ये बारह सौ पचपन तक आना चाहिए फिर एसआरटी। टाइटन नीचे कमजोर है, टाइटन कमजोर है, न्यूज़ में भी है, और जैसा कि बोला आपको कि सेल कर सकते हैं बिल्कुल। पाँच पॉइंट मिल गए होंगे टाइटन में आपको, पाँच पॉइंट मिल चुके हैं टाइटन में आपको ऑलरेडी। और आरवीएनएल का short term call target done हो चुका है तैंतीस वाला। जिन लोगों ने आरवीएनएल में पोजीशन बनाया था बुक कर लीजिए। देखा कितना जल्दी शॉर्ट टर्म कॉल वो आरवीएनएल ने टारगेट दे दिया। मॉर्निंग मॉर्निंग सारे लोगों को। एंजॉय किया। नमस्कार नमस्कार। Short term call RVNL book करिएगा प्रॉफिट। ऐसा ट्रांसफिन देखिए जबरदस्त तरीके से नीचे आ रहा है, मात्र तैंतीस का लॉस बचा हमारा, एक सौ बत्तीस का टोटल लॉस पाँच सौ साठ का ही है, कोई खास लॉस नहीं है। तीन ट्रेड है हमारे, यही है, छह सौ पाँच का है, वेट करेंगे। चलिए अभी देखिए कैसे ये प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया। देखा देखा हो गया ना कन्वर्ट, होगा वो आएगा, जितना सता ले सता लो, लेकिन आना तो तुमको बापू वही है जहां बोल रहा हूं, है ना। एक सौ पंद्रह का प्रॉफिट है, एक सौ तेईस का, दो सौ संतानवे का। चलिए वेट करते हैं सर जी, बस वेट कर सकते हैं। आरवीएनएल को तीन से चार मंथ के लिए होल्ड कर सकते हैं क्या, राजेश जी पूछ रहे हैं। सर तीन से चार मंथ के लिए होल्ड मत करिए, उसको दस साल के लिए होल्ड करिए आरवीएनएल को, दस साल के लिए, दस साल के लिए, ठीक है। <coughs> उसको दस साल के लिए होल्ड करिए आरवीएनएल।
मेरा तो वही व्यू है उसके ऊपर लॉन्ग टर्म का। हम पहले में, मैं तो आज से नहीं, मैं पिछले जब से वो लॉन्च हुआ है मैं तब से उसके बारे में बोल रहा हूँ कि भाई आप उसको लॉन्ग टर्म के लिए रखिए, शॉर्ट टर्म में क्यों रखते हैं उसको, लॉन्ग टर्म के लिए रखिए। अब देखिए ये राजेश शर्मा का देखिए कितना भयानक सवाल है, दस साल में कितना हो जाएगा, घर बेच के लगा दीजिए पैसा सारा। क्या राजेश जी यही सोच रहे क्या? घर बेचिए, एफडी तोड़िए, जमीन बेचिए, सारे कर्जा लीजिए, लगा दीजिए सब जितने का हो जाना है, कोई टेंशन नहीं। क्या क्या ये सब सर क्यों मार्केट में आप लोग हैं सर? अगर कोई टाइटन के बारे में दस साल पहले बोलता कि वो सौ रुपए का स्टॉक कितना हो जाएगा, तो आंसर क्या आता उसका? ज्यादा से ज्यादा दस साल में वो जीरो हो सकता है, समझ रहे ना? क्या हो सकता है ज्यादा से ज्यादा दस साल में वो जीरो हो सकता है, लेकिन कितना ऊपर हो जाएगा इसका कोई आइडिया नहीं है। दस साल में वो जीरो हो सकता है, लेकिन कितना ऊपर हो जाएगा इसका कोई आइडिया नहीं है ना। सिंपल याद रखिए, हो, खोने को जीरो है, जीरो तक ही हो सकता है, उससे नीचे थोड़े ना होगा, जीरो ही तो होगा, लेकिन क्या आएगा ये कोई नहीं जानता है ना। देखिए अभी लॉस बढ़ के अठारह सौ हो गए, कोई दिक्कत नहीं है, बना हुआ हूँ बिल्कुल। हाँ, खोने के लिए इकतालीस लोग आ गए, खोने के लिए सिर्फ जीरो है, पाने के लिए बहुत कुछ है। इसलिए मैंने पहले भी कहा आरवीएनएल के बारे में, दस सालों के लिए भूल जाइए कि आपके पास आरवीएनएल नाम का कोई स्टॉक है, भूल जाइए। क्यों उसको देखते हैं मोबाइल रिफ्रेश कर करके कहाँ गया नहीं गया, क्यों देखते रहते हैं उसको, मत देखिए ना, भूल जाइए कि कोई स्टॉक है आरवीएनएल नाम का आपके पास में, लीजिए और भूल जाइए। यूएसडीएनआर का स्टॉप लॉस 73.154 काट रहा है क्या? काट दो, काट ही दो तो निश्चिंत हो जाओ, काट ही दो तो निश्चिंत हो जाओ। लेकिन मैंने आप लोगों को क्या कहा कि इस लाइन के नीचे शॉर्ट करना है ना, जो लाइन मैंने लगा रखे है इसके नीचे शॉर्ट करिएगा बेहतर, और भी ज़्यादा सेफ होना है तो इसके भी नीचे शॉर्ट करिएगा, ज़्यादा सेफ हो जाएंगे। यहाँ पे रिस्क है थोड़ा सा, जो कि मैंने लिया हुआ है, आपको भी लेना है तो ले लीजिए, रिस्क लेना है तो, है ना। देखिए ऐसा ट्रांसफिन का क्या हालचाल चल रहा है भाई, भरोसा देखिए, भरोसा इसी को कहते हैं, बिलीव जब आप कोई चीज़ पे करते हैं ना अपनी एनालिसिस पे, तो लॉस से प्रॉफिट में कन्वर्ट हो ही जाते हैं। हो गया ना, मेरा सारा कवर हो गया, मात्र थाउजेंड का बचा है, क्या दिक्कत है, हजार रुपए लॉस लेके घर जाऊंगा, क्या दिक्कत बचेगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। वो भी पता नहीं हजार का लॉस लेके घर जाऊंगा कि दो हजार का प्रॉफिट लेके घर जाऊंगा, कौन जानता है। अभी देखते हैं हम लोग, वेट करेंगे, पूरा वेट करेंगे।
आ गया प्रॉफिट में तीन सौ सर आज का तीन हज़ार का प्रॉफिट होगा कम से कम। बहुत देखिए चार सौ का प्रॉफिट हो गया। देखिए ऑल पोजीशन दिखा तो व्यूवर्स को अब तीन सौ छब्बीस का लॉस बचा है, दो सौ बहत्तर का, पचास पचास का प्रॉफिट हो गया। दीजिए तीन सौ चौंतीस का प्रॉफिट हो गया। देखिए गजब, देखा आपने एक सौ छः का प्रॉफिट देखा आपने, गजब हो गया, थाउजेंड का प्रॉफिट। ये देखिए एक हज़ार के इधर का प्रॉफिट हो गया ना, बारह सौ, तेरह सौ, देखिए पंद्रह सौ हो गया। देखिए फोड़े जा रहा है, ऑल प्रॉफिट सात सौ पचास का, देखा आपने। ये होता है एनालिसिस और बिलीव और भरोसा। मैं बार बार लोगों से कहता हूँ बिलीव करिए अपनी चीज़ों पे, भरोसा करिए अपनी चीज़ों पे, काम करेगा। बिलीव नहीं करेंगे कुछ काम नहीं करेगा, बिलीव करेंगे सब काम करेगा। भरोसा, भरोसे का भैंस नहीं होना है, भरोसे का विश्वास होना है, है ना। भरोसा रखिए जरूर होगा। अब बुक कर लिया <laughs> कह रहे हैं बुक कर लिया, डर लग रहा है, डर लग रहा है तो सिंपल है, डर कॉस्ट टू कॉस्ट ला के रख लीजिए। भरोसा का नाम आर के गुरुदेव, अरे नहीं क्या बात है मैम, आज मैम आई हैं, मैम ही हैं कि सर हैं भाई? हाँ मैम हैं कि सर हैं? बोथ, दोनों। <laughs> मुझे ये नहीं पता चलता कि एक, चूंकि एक घर में मेरे दो स्टूडेंट हैं, है ना, अब ये मुझे पता नहीं चलता है कि मेल वाले आए हुए हैं कि फीमेल वाले आए हुए हैं। रिलायंस का फोड़ा फोड़ी स्टार्ट हो गया। मैंने कहा रिलायंस पे नजर रखिए बाय साइड में ना, रिलायंस में बाय साइड में ऑलरेडी नजर ही रखना है, मैंने पहले ही बोला हुआ है आपको। रिलायंस, रिलायंस को छोड़ ही नहीं सकते ना, रिलायंस को छोड़ के चल ही नहीं सकते, रिलायंस को पकड़ के चलना होगा। बाय कर लिया ना उन्नीस सौ बीस पे, बिल्कुल धूप निकल गया है सुबह सुबह तो Trading कर लिया। ओके नीतू जी, चार पॉइंट डन हो गया लुपिन में। ऐसा transfer second entry recover loss and made a two thousand profit. गजब गजब, वो होगा ही। ऐसा ट्रांसफर को नीचे ही आना है मैम, टेंशन नहीं को, टेंशन नहीं लेना है, वेट करेंगे हम लोग, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, सब काम होगा धीरे धीरे, होले होले, प्यार मोहब्बत से सारा काम हो जाएगा। एनालिसिस पे बिलीव करिए। अभी हम लोग सात सौ के प्रॉफिट में थे, अभी वापस तीन सौ के लॉस में आ गए, क्या दिक्कत है, फिर आ जाएंगे प्रॉफिट में, कोई टेंशन नहीं है ना, वेट करेंगे, वेट करेंगे। करेंसी में भाई व्यूअर को दिखा दूं, स्टॉप लॉस कट गया है। देखिए हमारा करेंसी में जो लॉस हुआ है सर जी, पाँच सौ चौहत्तर रुपये का लॉस हुआ है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बस एक ट्रेड ऐसा ट्रांसफर में बचा हुआ है। करेंसी में दोबारा एंट्री बनेगी, अगर उस लेवल को वो तोड़ता है नीचे की साइड में तो मैं दोबारा एंट्री ले लूंगा, ये वाला लेवल, ठीक है, जब भी आएगा तब वेट करेंगे। बहत्तर का मात्र टोटल जो ओवरऑल लॉस की बात करें तो ओवरऑल लॉस मेरा एक दो सौ रुपये का, दो सौ में क्या जाएगा जीवन में, कुछ भी नहीं जाएगा, वेट करेंगे।
क्या कह रहे सर, तेईस सौ का कॉल लिया दोबारा से, वाह। नीचे में यूपीएल में एक छोटा सा एसएल के साथ सेल कर सकते हैं, करिए। यूपीएल को क्या दिक्कत है, निकल जाए यूएसडीएनआर से निकल जाइए ना। मैंने तो आपको पहले भी बोला कि कहाँ पे एंट्री करना है, आप लोगों ने पहले मार दिया लग रहा है मेरे साथ साथ। नहीं, <coughs> टाटा स्टील नीचे आ रहा है ना, टाटा स्टील का टारगेट, ओके टाटा स्टील बहुत अच्छा, बहुत बढ़िया। टाटा स्टील को शॉर्ट कर लिया है आप लोगों ने, बहुत बढ़िया। टाटा स्टील का टारगेट कम से कम सात सौ दस रुपये का। <clears throat> एंजॉय करिए। ऐसा ट्रांसमिन फोड़ के चल रहा है, नीचे फोड़ के चल रहा है, बता एकदम नीचे चलते चल रहा है। चलो चलो तुम बारह सौ साठ तक चलो, चलो गर्दा छोड़ा दो, छोड़ा दो गर्दा एकदम। एक बार बारह सौ अस्सी को फोड़ो नीचे एकदम, फोड़ दो एकदम जवान नीचे की साइड, है ना। एकदम फर्स्ट टारगेट डन हो गया है, एंजॉय करिए। <clears throat> आ, क्या है फीएम, हाँ फीएम सर, फीएम को मैंने शॉर्ट टर्म कॉल दिया हुआ है, फीएम इंडस्ट्रीज को, फीएम इंडस्ट्रीज को शॉर्ट टर्म कॉल दिया है। और ये भी देखिए जबरदस्त चल रहा है मूवमेंट में, है ना। फीएम भी जबरदस्त है। <clears throat> फीएम में भी देखिए जबरदस्त मूवमेंट आया हुआ है, मस्त चल रहा है फीएम। पाँच सौ बिरासी के ऊपर फीएम दिया है, छह सौ बीस के टारगेट के लिए पोजिशनली फीएम, है ना। और फीएम देखिए यहाँ पा-, इस, ये हो चुका है, अ, लेवल एक्टिवेट, <clears throat> मस्त पाँच पॉइंट डन हो गया एलटी में, बहुत बढ़िया, शानदार सन। चलने दीजिए, चलने दीजिए, चलने दीजिए, एकदम चलने दीजिए, छोड़ना नहीं है, पकड़ के रखना है दादा, पकड़ के रखना है। इधर एसआरटी को भी मैंने पकड़ के ही रखा है, नहीं छोड़ सकता, नहीं छोड़ सकता। बारह सौ अस्सी ब्रेक कर देगा ना, फोड़ के पैसा देगा, फिर फोड़ के देखिए, फोड़ के पैसा देगा। आप लोगों को मैंने जितने चिरकुट स्टॉक दिए हैं वो स्टॉक भी सब परफॉर्मेंस कर रहे हैं, कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं?
कर रहे कि नहीं कर रहे बताइए, चाहे वो दो रुपये वाला स्टॉक हो, चाहे पाँच रुपये वाला हो, चाहे दस रुपये वाला हो, सारा है ना कर रहा है ना, बिल्कुल बिल्कुल। तीनों सुपर हिट, एल आई सी, लुपिन और एल टी, वाह बहुत बढ़िया। देखिए ये एकदम आ रहा है शानदार, शानदार आ रहा है। <clears throat> 1550 का इधर प्रॉफिट हो चुका है। चिरकुट स्टॉक ली <laughs> जब जी कर रहा है ना सर, thank you. पैसा बना रहे ना, छांक रहे ना आप लोग पैसा, एकदम पैसा छांकिए। छः पाँच सौ का प्रॉफिट हो चुका है ऑलरेडी, पैसा छांकते रहना है। निफ्टी अबाउट टू ब्रेक चौदह हज़ार दो सौ तीन लोअर साइड, देखिए ना क्या होता है। मुझे निफ्टी से तो अभी मतलब नहीं है फिलहाल, मैं इसका 1280 का टूटने का वेट कर रहा हूँ। ये 1280 तोड़ नहीं रहा है, 1280 के नीचे तोड़ेगा ना, सस्टेन कर गया तब तो ये धाराशाही होगा। 10 पॉइंट यहाँ से गिरेगा, मैं प्रॉफिट बुक करूंगा। सर एस आर टी में उनतीस सौ बीस का प्रॉफिट हो गया, वाह वाह निर्जल जी वाह, एंजॉय करिए। चलिए <clears throat> एंजॉय करिए, एंजॉय करिए। स्टॉप लॉस को धीरे धीरे 1280 फोड़ दो तो मजा आ जाए। 1280 फोड़ो, फोड़ो नीचे, तोड़ो, तोड़ दिया, तोड़ दिया, 2000 का प्रॉफिट तोड़ दिया, 1980 का प्रॉफिट हो गया। ये देखो, चलो 70 के पास जा, 70 के बाद 2021, चलो शानदार, चल रहे चल रहे चल रहे, लगा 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 झटका लगा, शानदार लगा झटका, दो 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 दो, एक हजार का प्रॉफिट हो गया, एक हजार चौहत्तर, चलो चल रेट लगा एक हजार बिरासी, दो दो नीचे फोड़ो, ग्यारह सौ बत्तीस, बब दो सर, दो दो दो, हाँ बाईस सौ, बाईस सौ, फल अंदर नीचे, अंदर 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 अंदर, हल्के हल्के अंदर, बाईस सौ, बाईस सौ, चलो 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 चलो, हाँ तेईस सौ, तेईस सौ, तेईस सौ, तेईस सौ, चौदह सौ का प्रॉफिट, चौदह सौ का, चलो चलो चलो, तेरह सौ, तेरह सौ, तेरह सौ, तेरह सौ तीस, तेरह, चौदह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, ऑल पोजिशन, पंद्रह सौ, पंद्रह सौ, अब एक वो प्रॉफिट बुक चौबीस सौ, चलो चलो चलो, प्रॉफिट बुक हो गया, प्रॉफिट बुक ठीक है, हो गया ना सब, चलो बहुत बढ़िया, प्रॉफिट बुक हो गया सर। देखा, ये होता है पेशेंस और आपके स्टडी का भरोसा। अगर आप नहीं करिएगा भरोसा अपने एनालिसिस पे तो कभी पैसा नहीं बनेगा। स्टॉप लॉस कटा ना मेरा, लॉस हुआ कि नहीं हुआ आप लोग बताइए, सारे व्यूवर से ही पूछूंगा। स्टॉप लॉस कटा ना मेरा, पर जो एनालिसिस था क्या गलत था मेरा, काम किया ना फिर से उस पर, पैसा बनाया कि नहीं बनाया, आप लोगों ने भी बनाया कि नहीं बनाया, है ना।
चल मस्त हो गया ना आप लोग का भी, सब हो गया। चार हजार का बुक कर लिया सर में ऐसा अरविंद जी ने, बहुत बढ़िया। देखा ये होता है सर। अब कितने मेरे व्यूअर मुझे गाली देते हैं, है ना, ये है वो, मुझे व्हाट्सएप भी पर्सनल मैसेज लिखते हैं गाली वगैरह। मैंने कल इसीलिए बोला था जो आप मुझे देंगे वो रिटर्न आपको मिल जाएगा, क्योंकि संसार में गिव एंड टेक चलता है ना। लेकिन ये चीज़ें सब उनको ना मतलब लगता है क्या कि ये पैसा चुटकी में बनता है, चुटकी में नहीं बना बाबू साहब, चुटकी में नहीं बना। रात भर ग्यारह बजे तक देखा होगा आप लोगों ने, मैं कॉल टेलीग्राम पे पोस्ट कर रहा था, वो कॉल पोस्ट करने के पीछे कितना मेहनत किया किसी ने नहीं देखा उस चीज़ को ना, किसी ने नहीं देखा है ना, ठीक है, किसी ने नहीं देखा कितना मेहनत किया, तभी तो पैसा बना। यहाँ G N A XL फोड़ के चल रहा है ऊपर, R V N L फोड़ के टारगेट दे दिया, और आपके जितने चिरकुट स्टॉक थे वो सब टारगेट दे दिया। वो उर्ज, वो हीरो या जीरो कौन सा था, नीला इंफ्रा, उसने टारगेट दे दिया। हाँ पहले देखिए अरविंद जी लिख रहे हैं कि बारह हजार का लॉस था, अब कितने चार हजार का प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गए, है ना। वो चीजें होती है, आपको बिलीव करना पड़ेगा, नहीं करेंगे ना तो ऐसे ही जीवन भर होता रहेगा। आपको बिलीव करके चलना पड़ेगा सर, आप नहीं करेंगे बिलीव नहीं हो पाएगा। अपने ऊपर भरोसा रखिए, आप जो कर रहे हैं वो बेस्ट है, अपने ऊपर भरोसा रखिए ना। आप नहीं करेंगे नहीं होगा। हाँ वो भी रॉकेट बना हुआ है ना, होगा ही सर, उसको भी रॉकेट ही बनना है, बन गया ना वो भी रॉकेट बना ना, बनना ही है, नहीं का बात ही नहीं है, बनना ही है, है ना। नी, नीला इंफ्रा लॉन्ग टर्म के रखिए पाँच साल, बिल्कुल रखिए ना, तीन साल, पाँच साल नहीं तीन साल, उसको तीन साल बोलूंगा। यूएसडी का लेवल सर, यूएसडी का लेवल तो मैं निकल गया सर, वो मैंने कहा ना कि वो लेवल अभी खतरा वाला है, है ना। छोटा सा रिस्क लेना है ना तो दस क्वांटिटी के साथ लेके बैठ जाता हूँ, है ठीक है, दस लॉट के साथ यही स्टॉप लॉस लगा लीजिए, हाई पॉइंट पचपन का, सेवेंटी थ्री पॉइंट पचपन का सेल कर दीजिए, ठीक है। पचपन है कि छप्पन है, नजर नहीं आ रहा है, हम हमने उल्टा लगा दिया क्या, हमने लगता है उल्टा लगा दिया, नहीं हाँ अब ठीक है। हाँ तो यही है हमारा जो पोजीशन है पंद्रह सौ के प्रॉफिट में है, क्या दिक्कत है, एक करेंसी का ट्रेड बचा हुआ है, क्या दिक्कत है सर, हम लोग एंजॉय कर रहे हैं। चौबीस सौ का प्रॉफिट तो आ, सिर्फ ऐसा ट्रांसफर में बुक कर लिया हम लोगों ने, नहीं करेंट लेवल पे भी यूएसडी को सेल कर सकते हैं, कोई ये नहीं है, लेकिन छोटा रिस्क है, लेकिन रिस्की है।
<coughs> सॉरी, चलिए हो गया हमारा काम आज का, पेट भर गया। मेरा तो छोटा पेट है। अभी देखिए करेंसी में 120 का बचा हुआ है और यहाँ ऑल पोजीशन कितना है, 1986 का प्रॉफिट हो चुका है। हम लोग का समय हो रहा है दस बज के पंद्रह मिनट चालीस सेकेंड, है ना। तो 2000 का प्रॉफिट हो गया हम लोग को। अब करेंसी का ही एक ट्रेड है सर, करेंसी का ट्रेड है, वो 74 का लॉस बचा है, वो भी कन्वर्ट हो जाएगा। देखते हैं क्या पोजीशन आता है इसमें। नहीं, आप लोग जो कह रहे हैं ना बिजनेस, ये बिल्कुल लोग, लोगों ने इसको गलत चीज बना लिया है। इतना इतना इम्पॉसिबल से प्रॉफिट, 15 लाख का प्रॉफिट दिखाएगा, 20 लाख का। अरे ऐसा अगर है, आप ऐसा करते हैं तो इसका मतलब आप तो भारत सरकार से रिक्वेस्ट करूंगा कि मैं दोबारा से आप सर्वे करवाइए। अब मुकेश अंबानी अमीर नहीं रहा, अब मुकेश अंबानी के अलावा दूसरे यूट्यूबर भी जो 15 लाख 10 लाख का डेली प्रॉफिट दिखा रहा है वो होगा अमीर, है ना, अगर ऐसा है तो। हाँ करिए ना ट्रेल। अब दूसरा बात कहता है कंची, कहता है कौन सी कि 5000 लेके देखो कैसे कंपैरिजन कैसे करता है, अपने आप को संतुष्टि देने के लिए कंपैरिजन कैसे करेगा, ईगो जस्टिफाई। देखो राकेश झुनझुनवाला साहब 5000 रुपया लेके स्टॉक मार्केट में आए थे और 5000 करोड़ बना लिए। ध्यान से सुनिए लाइन क्या क्या बोलेगा जस्टिफाई करने के लिए। 5000 रुपया लेके आए थे और 5000 करोड़ बना लिए, ठीक है। आज से 20 साल पहले झुनझुनवाला साहब आए, उनका सम्मान है, रिस्पेक्ट है, बहुत बढ़िया। लेकिन अरे भाई उनकी क्वालिटी किसने देखा, किसी ने नहीं देखा। आप 5000 छोड़ दीजिए मालिक, यहाँ लोग 50,000 लेके आते हैं, 5 लाख रुपया लेके आते हैं और एक साल के अंदर 5000 करोड़ बने कि नहीं बने, 500 करोड़ बने कि नहीं बने, झुनझुनवाला बने कि नहीं बने, लेकिन वो 5 लाख गवा के हाथ में झुनझुना लेके चले जाते हैं बाहर लोग। हाँ, झुनझुनवाला बने कि नहीं बने आप, लेकिन झुनझुना हाथ में लेके चले जाते हैं बाहर। खाली देख लेने से, सुन लेने से, कर लेने से हो जाता है क्या? हाँ, ऐसा होता तो सारे अमिताभ बच्चन नहीं बन जाते, बन जाते सारे सचिन नहीं बन जाते बैट पकड़ लेने से खाली। लोगों को यही बोलता रहता, अरे भाई आप बस अपना काम करो, है ना, आप बस अपना बिलीव करो अपने चीजों पे, दूसरा क्या कर रहा है छोड़ दीजिए। झुनझुनवाला साहब का पोर्टफोलियो देखा है, करोड़ों का लॉस दिखाता है, उतना लॉस बर्दाश्त होगा? यहाँ तो हम लोग 5 क्वांटिटी लेते हैं, सांस फूलता है ऊपर नीचे में, सोचते हैं बहुत बड़ा तीर मार लिया। वहां करोड़ों का क्वांटिटी लेके बैठा रहता है, कुछ होता ही नहीं उन लोगों को। हम्म, ये सब चीजें लोग नहीं समझते हैं, रियलिटी नहीं समझते हैं कि ठीक है 5000 लेके आए थे, 5000 करोड़ बनाए, आप लेके आते हैं 5 लाख और हाथ में झुनझुन वाला तो आप नहीं है बने, झुनझुना लेके बाहर हो जाते हैं, फिर गाली देते हैं दूसरे को जो कि आपको सही बताने की कोशिश कर रहा है। उनसे पहले ये तो समझिए कि उन्होंने क्या किया, आखिर कैसे सीखा, क्या किया, कितना पेशेंस रखा। वो क्वालिटी नहीं देखेंगे, ढूंढेंगे कि मैं भी 5000 से 5 करोड़ बना लूं। अरे भैया ये क्या मजाक है।
वाह अरविंद जी बढ़िया, ऐसे नहीं होता है सर। जो सच्चाई है वो कड़वी लगेगी, मैं जानता हूँ, मैं, मुझे कमेंट में गाली भी मिलते हैं यही बात बोलने से। जो सच्चाई बता देता हूँ लोगों को कि भाई आंख खोलिए, है ना, हवाबाजी में मत टिकिए। 15 लाख 20 लाख का रोज का प्रॉफिट मजा आ गया क्या मतलब? तब तो मुकेश अंबानी को सर, सरकार फिर से सर्वे कराएगा तो मुकेश अंबानी अभी इंडिया का कितना नीचे हो गया होगा, ए, ए, एशिया का छोड़ दिया, इंडिया में बेचारा नीचे हो गया होगा। इससे अच्छा तो मेरा यूट्यूबर कमा ले रहा है 10 लाख 15 लाख का रोज प्रॉफिट से, तो साल का तो साला अरबों कम ठोक रहा है वो। <clears throat> बाय नहीं करना यूएसडीएनआर, हम लोग सेल में बैठे ही उल्टा बाय में दिए जा रहे, क्यों मालिक, क्यों गुस्सा कर रहे, उल्टा क्यों कर रहे पाटिल साहब? सेल कर रहे तो ये कहते मैं बाय कर लूं। ये देखिए जिंदगी में कुछ डेयरिंग करने का था ना, जिंदगी में कुछ अपन को डेयरिंग करने का था, इसलिए सपोर्ट पे सेल कर दिया, रेजिस्टेंस पर बाय, यही करना है क्या? हाँ, सपोर्ट पे सेल और रेजिस्टेंस पर बाय कर लिया, हाँ, जिंदगी में कुछ डेयरिंग करने का था। <laughs> ऐसा ना करिए सर, हाँ? <laughs> क्या मजाक है सब। देखिए हम लोग सारा जितना भी था हम लोग का प्रॉफिट में एक वो एल आई सी को छोड़ के, एल आई सी 290 का लॉस लिया, बाकी देखिए सब प्रॉफिट में हम लोग हैं कि नहीं, कोई टेंशन नहीं है। वेट करते हैं, समय हो रहा है दस बज के बीस मिनट चौंतीस सेकेंड, है ना। देखिए इसमें 526 का प्रॉफिट हो गया, तो टोटल प्रॉफिट हम लोग का कितना हुआ, 2600 का हो गया, है ना, 2636 रुपये। समय दस बज के तीस मिनट चालीस सेकेंड, पच्चीस सौ छियासी, छब्बीस सौ छत्तीस, यही हो गया हमारा ट्रेड कंप्लीट हो चुका है। क्या टेंशन है सर, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो हम लोग ने 3 ट्रेड लिए, ऐसा ट्रांसफिन, करेंसी और L I C housing finance, 2 equity एक, एक करेंसी, प्रॉफिट हो गया 2500, आज का पेट भर गया हम लोग का। सिंपल सा तरीका है, बिलीव करना बड़ी बात है, आप बिलीव करेंगे। अब बाकी जितना ऑफ द रिकॉर्ड मैंने आपको बोला है आ, ना, फलाना लोगों के बारे में, चिलाना लोगों के बारे में, उसको अपने पास रखिए, क्योंकि लोग ऐसे हैं इंडिया में जो इस तरह के गलत चीज़ों को करते हैं, है ना, बढ़ावा देते हैं, वो चीज़ें नहीं होना चाहिए।
ठीक है। चलिए सर यही है, यहाँ होगा seventy three point seventy three point forty three के आसपास टारगेट होगा, देन 73.40 तक का एक टारगेट होगा करेंसी में, ठीक है ना। इसको फॉलो करिएगा बस। रिकॉर्डिंग बंद कर देता हूँ। नमस्कार दोस्तों, समय हो रहा है बारह बज के छत्तीस मिनट चौबीस सेकेंड और करेंसी में अभी भी पोजीशन बना हुआ है। मैंने थोड़ा सा दस लॉट और बढ़ा दिए। टोटल पोजीशन बत्तीस सौ के आसपास का प्रॉफिट है, बत्तीस सौ छियासी जैसा कि आप देख पा रहे हैं। ऐसा ट्रांसफिन देखिए, ऐसा ट्रांसफिन बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से नीचे गिरा। हालांकि चौबीस सौ का मैंने प्रॉफिट बुक कर लिया, पहले दो हज़ार के इसमें लॉस हुए थे, फिर वो सारा कवर करके इसने प्रॉफिट दे दिया। आप देखिए ऐसा ट्रांसफिन कितना ज़बरदस्त तरीके से वो सारे टारगेट जितने लाइन मैंने यहाँ लगाए तो वो सारे लाइन पर धीरे धीरे टारगेट अचीव करता जा रहा है। तो ये बिलीव और एनालिसिस का काम होता है, आपको विश्वास करना पड़ेगा अपने एनालिसिस पे, उसके बाद ही आप काम कर सकते हैं। तो बत्तीस सौ के प्रॉफिट के साथ बना हुआ हूँ। करेंसी में ग्यारह सौ छिहत्तर का प्रॉफिट चल रहा है। दो ही ट्रेड है मेरे पास, जो सॉरी दो ट्रेड कर रहा हूँ, वन ट्रेड बचे हुए हैं, U S D N R ही है, बाकी तो आपके सामने ही सारा कुछ है, सब ओपन है। तो आप ये देख रहे हैं करेंसी ग्यारह सौ छिहत्तर के प्रॉफिट के साथ seventy three point forty three and seventy three point forty one के आसपास का एक टारगेट अचीव करने की कोशिश करेगा करेंसी। मेरे ख्याल से ये लेवल बन सकते हैं। तो अभी मैं रिकॉर्डिंग पॉज करूंगा और देखता हूं कि क्या लेवल इसके आते हैं, थोड़ी देर में मैं फिर आपको अपडेट करूंगा। रिकॉर्डिंग पॉज कर रहा हूं। दोस्तों समय हो रहा है बारह बज के उनचास मिनट पैंतीस सेकंड और जैसा कि कहा था seventy three point forty three के पास आएगा तो बिल्कुल लो लगा दिया, सेवेंटी थ्री पॉइंट फोर्टी यही लो है ना, हाँ seventy three point forty three seventy five का। तो तीस लॉट है, यहाँ से दस लॉट का प्रॉफिट मैं बुक कर लूँगा, बीस लॉट को होल्ड करूँगा। तो दस लॉट का मैंने और प्रॉफिट बुक कर लिया। टोटल पोजीशन मेरा छत्तीस सौ के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। अब बीस लॉट बचे हुए हैं, समय बारह बज के पचास मिनट चार सेकेंड हो रहा है और मैं इसका स्टॉप लॉस उठा लूँगा, कॉस्ट टू कॉस्ट ला के रख दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है, और वेट करूँगा। सारे स्टॉप लॉस उठा के नीचे ले आया। नेक्स्ट टारगेट 73.41 के आसपास का होगा। अगर इसको ब्रेक करता है तो 73.41 का एक टारगेट देखने को मिल सकता है। पोजीशन 3600 के आसपास का फिलहाल चल रहा है। तो दोस्तों 3636 के साथ प्रॉफिट के साथ बना हुआ। अभी रिकॉर्डिंग पॉज करता हूँ, फिर मिलूंगा आपसे थोड़ी देर में, देखते हैं क्या रिजल्ट इसका आता है। रिकॉर्डिंग पॉज कर रहा हूँ। नमस्कार दोस्तों, समय हो रहा है चार बज के सोलह मिनट दो सेकेंड, काफ़ी देर के बाद आया। देखिए दोस्तों दस लॉट के साथ अभी भी मैं करेंसी में बना हुआ हूँ। जैसा कि आपने देखा यहाँ नीचे 73.44 के पास से आया और फिर वहाँ से बाउंस कर गया यहाँ पर से आने के बाद, और वहाँ पे जो मेरा स्टॉप लॉस लगा हुआ था वो हिट हो गया था, जो कि मैंने उसमें कुछ प्रॉफिट पंद्रह सौ के आसपास मैंने बुक किया था। लेकिन फिर दोबारा जब वो नीचे आ रहा था तो मैंने दस लॉट फिर सेल कर दिए ऐसे ही, और वहाँ जो है एक अच्छा खासा प्रॉफिट जो है चौवन सौ के आसपास का मुझे चलता हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए टोटल प्रॉफिट करेंसी में हो गया तैंतीस सौ अड़तीस रुपये का, और एस आर ट्रांसफिन में वही चौबीस सौ का एक प्रॉफिट और दूसरा L I C housing finance में दो सौ नब्बे का लॉस लिया। तो ये टोटल है आपके सामने चौवालीस चौवन सौ अड़तालीस रुपये का प्रॉफिट, पाँच हज़ार चार सौ अड़तालीस रुपये का एक अच्छा ट्रेड बन गया, पाँच हज़ार चार सौ तिहत्तर। तो अब समय आ चुका है पोजीशन कट करने का दोस्तों। अब मैं पोजीशन कट करूंगा और बंद करूंगा, है ना। चलिए मैं सारा ख़त्म करता हूँ ऑर्डर, और ये मैंने ऑर्डर सारे काट देता हूँ। यस, सब ख़त्म। तो काफ़ी देर के बाद फिर अपडेट कर रहा हूँ मैं आपको, चार बज के सत्रह मिनट छः सेकंड, सारा पोजीशन ख़त्म, ऑल पोजीशन यही है पाँच हज़ार चार सौ के साथ मैं अब सिस्टम को बंद कर रहा हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद, फीडबैक और कमेंट ज़रूर दें। और ऐसा ट्रांसफिन में जो आज हम लोगों ने ट्रेड किया वो कितने बिलीव और कितने भरोसे के साथ ट्रेड किया था ये आपने देखा होगा। बहुत ही अच्छे शॉर्ट का व्यू था मेरा, बिल्कुल शॉर्ट हुआ, एक बार स्टॉप लॉस कटा लेकिन दोबारा से फिर मैंने शॉर्ट किया और क्या ज़बरदस्त प्रॉफिट देके वो गया, मस्त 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 जिसको कहते हैं। तो ये बिलीव करेंगे अपने एनालिसिस पे तभी आप कर पाएंगे, नहीं तो नहीं। तो चलिए ऑल पोजीशन चौवन से के साथ आ, बंद करता हूँ वीडियो। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद।